You are watching HFAD News.
अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सालिया ज़ाहिद। मुल्की और बैनुल अक़वामी ख़बरों पर मुश्तमिल मुख्तसर बुलेटिन। इसराइल की गज़ा पर अंधाधुंध बमबारी जारी। पनाह गुज़ीन कैंप पर हमले में छप्पन फ़लस्तीनी बच्चे शहीद हो गए। अस्पतालों में दवाओं और ग़िज़ाई किल्लत के बाइस मज़लूम फ़लस्तीनियों को शदीद मुश्किलात का सामना। इसराइली हमलों के बाइस तबाहशुदा इमारतों के मलबे से ज़ख्मी निकालने का सिलसिला जारी है। आलात और मशीनरी ना होने के बाइस कंक्रीट के मलबे में दबे अफराद को निकालना मुश्किल हो गया। यूटिलिटी स्टोर्स पर सब्सिडी वाली सस्ती चीनी आठ रुपये फ़ी किलो महंगी कर दी गई। यूटिलिटी स्टोर्स पर आम सारिफीन के लिए फ़ी किलो चीनी की कीमत एक सौ पचपन रुपये मुकर्रर कर दी गई। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के इजलास में ख़िताब करते हुए सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा कि गज़ा में किया जाने वाला जुल्म बैनुल अक़वामी कवानीन की वाज़ेह खिलाफ वर्जी है। दूसरी जानिब फ़लस्तीनियों की हिमायत में बयान देने पर इसराइल ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस को तनकीद का निशाना बनाते हुए फौरी मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा कर दिया। साल का आखिरी चांद गिरहन अट्ठाईस अक्टूबर को होगा, जो पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ ममालिक में देखा जा सकेगा। चांद गिरहन पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक अट्ठाईस अक्टूबर रात ग्यारह बजकर एक मिनट पर शुरू होगा। भारत में होने वाले आईसीसी वर्ल्ड कप के तेईसवें मैच में जनूबी अफ्रीका ने बांग्लादेश को एक सौ उनचास रन से शिकस्त देकर फतह हासिल कर ली। मज़ीद मालूमात और वीडियोज़ के लिए Hamza Foundation के Youtube channel को लाइक करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। अल्लाह हाफिज़।